हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल कारमेनिया 4x4 में आपका फिर्स वागता है आज हम आपके लाएं हीरो एक्स्ट्रीम 200S तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं तो लगबग आपको ये एक लाग रुपए एक शोरूम पड़ती है न्यू डेली में तीन कलर आप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं रेड ब्राउन और ब्लैक कलर ये कलर आप देख रहे हैं रेड इसके साथ में भी आपको ब्राउन कलर भी दिखा देते हैं एक ही बिरेंट मिलता है उसमें स्टेंडर्ड आपको लेंथ की बात करें तो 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 बड्रों जाता है 17 इंच's कः आपको आलॉυ मिल जाएगा आपको फड्रेंट और रियर दोनों में ही 70 को 17-8 इन्टी इन्टिन के अलॉय मिलते हैं आपको 17 इनचे science के वे फ्रन्ट और रियर दोनों में ही आपको LED देखने को मिल जाएगी A कब साथी साथ में अगर अगर हम बाथ करें इसके फend tir की तो आपको मिलता है 10048ck का टायर और रियर की बात करें तो 130 by 70 का टायर आपको रियर में देखने को मिल जाएगा इंजन ऑप्शन की बात करें तो आपको एक ही इंजन ऑप्शन इसमें मिलता है 200 CC का एयर कूल्ड इंजन जो की पावर प्रेड्यूस करता है 18bhp की और 17nm का टॉर्ग 5 speed manual transmission आपको मिल जा है जो की mileage देता है आपको 37 kmpl का company claim है friends वैसे है mileage आपको लगबख 30-35 के बीच में देगा front leds की power कुछ इस तरह है सामने से देखने में काफी अच्छी लगती है leds और look भी काफी इनायन्स होता है leds की विजए से front और rear दोनों में ही leds आपको देखने को मिल जाएंगी इसमें friends आपको ABS मिलता है जो कि आज कल काफी bikes में आपको देखने को मिल जाता है जो भी एक लाग है एक लाग से उपर की range की bike है उसमें सभी में आपको ABS देखने को मिलता है hero की badging black और red का combination आपको मिल जाता है tank पर आपको tank pad भी देखने को मिलेगा seat की quality की बात करें friends तो काफी comfortable seats है इसकी और काफी cushiony भी है साथी साथ में tank में आप देख सकते है fuel lid पे भी black का का काम किया गया है जो की काफी अच्छी एक look देता है काड़ी को स्विच इसकी बात करें friends तो आपके right hand side में आपको kill switch मिल जाएगा और self start का switch मिलता है lighting switch नहीं मिलता है light friends आपको automatic ही मिलेंगी यहां दूसरी तरफ अगर हम आप देखते हैं तो आपको pass indicator horn जैसे functions मिल जाएंगे MID की बात करें friends जो इसमें MID दी गई है या फिर हम कहलें जो instrument cluster की बात करें तो इसमें fully आपको digital मिलता है सारी चीज़ें जैसे की digital speedometer के साथ में आपको tachometer मिल जाएगा gear indicator fuel warning fuel gauge low fuel और battery indication उसके साथ में दो trip meter clock average और date time आपको मिल जाएगा जो की काफी helpful रहता है टेकोमेटर आपको front में display होगा और सायती साथ में आपको side stand का भी indication मिल जाएगा तो ये थी front extreme 200S तो friends आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें comment box में लिखके जरूरू बताइए तब तक के लिए save drive and have a nice day